नमस्ते दोस्तों, technical subhashis चैनल में फिर से एक बार आप लोगों का स्वागत है। तो दोस्तों आज हम फिर से एक बार आप लोगों का सामने एक नया video लेके आया है, आप इस video को लास्ट तक देखना जरूर। तो दोस्तों आज हम इस video में से एक stand fan का प्रॉब्लम सॉल्व करना सीखेंगे। तो दोस्तों पहले हम इस फैन के अंदर क्या प्रॉब्लम हुआ है वो हम चेक करके देखेंगे, इसलिए हम इस फैन को प्लग इन करके फैन को चला के देखेंगे। तो दोस्तों यहाँ हमने देखा है कि इस फैन के अंदर से बहुत ज़्यादा आवाज़ें आ रहा है और कभी-कभी इस फैन में लाइन देने से भी ये फैन नहीं चल रहा है और इस फैन के अंदर से गो गो साउंड निकल रहे हैं। तो दोस्तों इस फैन में हम फिर से एक बार लाइन दे के देखते हैं। तो दोस्तों इस टाइप का प्रॉब्लम ज़्यादातर फैन का शाफ्ट और बुश ख़राब हो जाने से होता है। और दोस्तों जिस फैन में बुश के बदले में बियरिंग रहते हैं उस फैन में बियरिंग ख़राब हो जाने से ऐसा प्रॉब्लम होता है। तो दोस्तों हम पहले इस फैन को खोल के देखेंगे इसके अंदर बियरिंग या बुश क्या लगी हुई है। तो यह हमने इस फैन से इस फैन का मोटर को खोल के बाहर निकल लिया है। दोस्तों यहाँ हम देख सकते हैं इस फैन का शाफ्ट कितना अप डाउन हो रहा है। अब हम इस फैन का शाफ्ट को घुमा के देखेंगे तो यहाँ हम देख सकते हैं ये शाफ्ट स्मूथली घूम रहा है। फैन का इस मोटर को रिपेयर करने के लिए हम पहले इस फैन में लगी हुई चारों स्क्रू को खोल लेंगे, उसके बाद हम मोटर का बॉडी को खोल लेंगे। उससे पहले हम एक मार्कर से बॉडी में एक मार्किंग कर लेंगे। ऐसा करने से फैन का दोबारा सेट करने में हमें आसान हो जाएगा। अब हम मोटर का बॉडी को खोल लेंगे। तो दोस्तों यहाँ हमने मोटर को तो खोल लिया है। तो यहाँ हम देख सकते हैं इस शाफ्ट के साथ दोनों बियरिंग लगी हुई है। तो यहाँ हम देख सकते हैं शाफ्ट का इस साइड में कितना कट गया है और दूसरा साइड में भी हम देखेंगे इस साइड में भी कितना कट गया है। इसलिए हमें इस पुराना शाफ्ट को निकाल के एक नया शाफ्ट लगाना होगा। यहाँ हम देख सकते हैं नया शाफ्ट में इस जगह में थिकनेस कितना ज़्यादा है। दूसरा साइड को भी हम देख लेंगे तो यहाँ पे भी हम देख सकते हैं पुराना शाफ्ट के तुलना में नया शाफ्ट में कितना थिकनेस ज़्यादा है। इसलिए हमें पुराना शाफ्ट को निकाल के नया शाफ्ट को लगाना होगा। नया शाफ्ट को लगाने के लिए हमें पहले हाइड्रोलिक मशीन से पुराना शाफ्ट को निकाल लेना होगा और उसके बाद हम नया शाफ्ट को हाइड्रोलिक मशीन की मदद से लगा लेंगे। अगर आपके पास हाइड्रोलिक मशीन नहीं है तो आप किसी भी लेथ में जाकर नया शाफ्ट को फिट करके ला सकते हैं। अब हम फैन का दोनों बियरिंग को चेक करके देखेंगे। इसलिए हम पहले फैन का शाफ्ट को बियरिंग के अंदर इनपुट कर लेंगे, उसके बाद इस शाफ्ट को हम घुमा के देखेंगे तो यहाँ हम देख सकते हैं ये शाफ्ट स्मूथली घूम रहा है। यहाँ हमने देखा है कि शाफ्ट के साथ साथ ये बियरिंग स्मूथली घूम रहा है, लेकिन दोस्तों बियरिंग का अंदर में जो होल है इस होल में ज़्यादा घिस गया है, इसलिए फैन का ये शाफ्ट बिना टाइट के बियरिंग के अंदर स्मूथली जा रहा है। इसलिए हमें फैन का बियरिंग को भी चेंज करना होगा। इस बियरिंग का नंबर है सिक्स टू जीरो वन। तो एक बार हम जूम करके देखेंगे तो यहाँ आप देख सकते हैं सिक्स टू ज़ीरो वन इस बियरिंग का नंबर है। दूसरा बियरिंग का नंबर भी सेम है। दूसरा बियरिंग को भी हम एक बार चेक करके देखेंगे। तो यहाँ पे भी हम देख सकते हैं ये बियरिंग भी स्मूथली घूम रहा है, लेकिन इस बियरिंग में भी शाफ्ट अंदर जा रहा है बिना टाइट के, इसलिए हमें इस बियरिंग को भी चेंज करना होगा। दोस्तों दोनों नया बियरिंग लगाने से पहले हम दोनों नया बियरिंग लेके शाफ्ट के अंदर इनपुट करके देखेंगे। तो हम दोनों बियरिंग को शाफ्ट के अंदर इनपुट करके प्रेशर दे के देखते हैं। तो यहाँ हम देख सकते हैं शाफ्ट के अंदर नया बियरिंग नहीं जा रहा है। इसमें से हमें ये मालूम हुआ है कि पुराना दो बियरिंग में बहुत ज़्यादा गैप हो गया था, इसलिए हम दोनों बियरिंग को चेंज कर लेंगे। दोनों बियरिंग को चेंज करने के लिए हमें पहले इस तरीके का एक लोहे का रॉड लेना होगा और इस रॉड को बियरिंग के साथ टच करके हथौड़ा से थोड़ा थोड़ा करके ठोकना होगा। ऐसा चोट मारने से फैन का बॉडी से बियरिंग आसानी से निकल जाएगा। तो यहाँ हम देख सकते हैं बियरिंग निकल गया है। इस तरह हमें दूसरा बियरिंग को भी निकल लेना होगा। इस बियरिंग को आपको सावधानी से निकालना होगा, नहीं तो कॉइल में डैमेज हो सकता है। तो दोस्तों आप दोनों पैर के ऊपर रख के इस बियरिंग को आसानी से निकाल सकते हैं। तो यहाँ हमने दोनों बियरिंग को ही निकाल लिया है। अब हम बियरिंग का दोनों होल्डर को अच्छी से साफ कर लेंगे। उसके बाद हम दोनों बियरिंग को अच्छी से ग्रीस कर लेंगे। हमें बियरिंग का दोनों साइड में ही अच्छी से ग्रीस कर लेना होगा। इन दो बियरिंग को ग्रीस करने के बाद हमें इन दो बियरिंग को फैन का बॉडी में बिठाना होगा। उसके बाद हथौड़ा से ठोक ठोक के हम इस बियरिंग को सेट कर लेंगे। दोस्तों आपको हमेशा याद रखना होगा कि बियरिंग का किनारा में ही आपको ठोकना है। दोस्तों यहाँ हमने इस साइड का बियरिंग को तो आसानी से सेट कर लिया है, लेकिन दोस्तों दूसरी साइड का बियरिंग को सेट करने के लिए हमें थोड़ा सा दिक्कत हो सकते हैं, इसलिए आप हथौड़ा का उल्टा साइड से या किसी भी लकड़ी के टुकड़ा से ठोक ठोक के इस बियरिंग को आसानी से सेट कर सकते हैं। तो दोस्तों हमें इस तरह दूसरा बियरिंग को भी सेट कर लेना होगा। अब हमें फैन का शाफ्ट को बियरिंग के अंदर इनपुट कर लेना होगा। तो हम फैन का इस शाफ्ट को बियरिंग के अंदर इनपुट कर लेते हैं। तो यहाँ हम देख सकते हैं शाफ्ट पूरा अंदर नहीं गया है, क्योंकि यहाँ हम देख सकते हैं फैन का रोटरी फैन का कोर से अभी भी ऊपर है, इसलिए हमें किसी भी लकड़ी का टुकड़ा से शाफ्ट के ऊपर ठोक ठोक के शाफ्ट को आसानी से अंदर इनपुट कर लेना होगा। दोस्तों अब हम यहाँ देख सकते हैं रोटरी कोर का थिकनेस में चला गया है। हमको हमेशा रोटरी और कोर सेम थिकनेस में रखना होगा। अब हमें फैन का दोनों बॉडी को सेट कर लेना होगा, इसलिए हमें ये ध्यान रखना होगा कि पहले हमने मार्कर से जो मार्किंग किया हुआ था उस मार्किंग को सीधा रख के फैन को सेट करना होगा। या हम दोनों बॉडी का बीच में थोड़ा सा गैप देख सकते हैं। इस गैप को एडजस्ट करने के लिए हम हथौड़ा से ठोक ठोक के इस गैप को एडजस्ट कर सकते हैं। तो यहाँ हम देख सकते हैं दोनों बॉडी का गैप कवर हो गया है। अब हम बॉडी का चारों स्क्रू को लगा के इन चारों स्क्रू को अच्छी से टाइट कर लेंगे। हमें इन चारों स्क्रू को अच्छी से टाइट कर लेना होगा ताकि ये चारों स्क्रू लूज ना हो सके। तो दोस्तों यहाँ हमने चारों स्क्रू को अच्छी से टाइट कर लिया है। अब हम इस मोटर को घुमा के देखेंगे तो यहाँ हम देख सकते हैं ये मोटर स्मूथली घूम रहा है। दोस्तों अगर आपको ये मोटर घुमाने से थोड़ा सा टाइट लगे तो आप हथौड़ा से बॉडी में थोड़ा थोड़ा करके चोट मार सकते हैं। चोट मारने के बाद आपको हमेशा चारों स्क्रू को फिर से एक बार टाइट कर लेना होगा।
अब हमें इस फैन को चलाने के लिए इस फैन के साथ एक कैपेसिटर कनेक्शन करना होगा। कैपेसिटर को कनेक्शन करने से पहले हमें सीरीज लाइन से फैन का इस कॉइल को चेक कर लेना होगा। दोस्तों, आपको हमेशा याद रखना होगा कि सीरीज लाइन का दोनों वायर को फैन का इन तीनों लीड में से जिस दो लीड में कनेक्शन करने से सीरीज बल्ब सबसे धीमी जलेगा, उन दो लीड में कैपेसिटर कनेक्शन होगा। तो हम सीरीज लाइन का एक वायर को पहले रेड वायर के साथ और दूसरा वायर को हम ब्लू वायर के साथ कनेक्शन करके देखेंगे। तो यहाँ हम देख सकते हैं सीरीज बल्ब बहुत तेज़ी से जल रहे हैं। अब हम रेड वायर को फिक्स रख के दूसरा वायर को हम येलो वायर में कनेक्शन करके देखेंगे। तो यहाँ पे भी हम देख सकते हैं सीरीज बल्ब बहुत तेज़ी से जल रहे हैं। अब हम रेड वायर को छोड़ के सीरीज लाइन का एक वायर को हम ब्लू वायर में और दूसरा वायर को हम येलो वायर में कनेक्शन करके देखेंगे। तो यहाँ हम देख सकते हैं सीरीज बल्ब थोड़ा सा धीमी जल रहे हैं, यानी ब्लू और येलो वायर में सीरीज बल्ब सबसे धीमी जल रहे हैं। इसलिए हमें येलो और ब्लू वायर के साथ कैपेसिटर को कनेक्शन करना होगा। तो हम या इन दो वायर के साथ कैपेसिटर को कनेक्शन कर लेंगे। दोस्तों, अगर आपके पास सीरीज लाइन नहीं है तो आप मेरे चैनल में जाकर सीरीज लाइन के ऊपर वीडियो देख सकते हैं। सीरीज लाइन के सिवा आप मल्टीमीटर से भी चेक कर सकते हैं। अगर आपके पास सीरीज लाइन और मल्टीमीटर दोनों में से कुछ भी नहीं रहते तो आप डायरेक्ट एसी लाइन की मदद से फैन का तीनों वायर को कैसे कनेक्शन कर सकते हैं, उसके ऊपर भी मैंने वीडियो बना के रखा है। दोस्तों, कैपेसिटर को कनेक्शन करने के बाद बाकी हुई रेड वायर हमारा कॉमन वायर होगा। आप हम मोटर का कॉमन वायर के साथ यानी रेड वायर के साथ हम सीरीज लाइन का किसी भी एक वायर को कनेक्शन कर लेंगे। दोस्तों, हमको हमेशा याद रखना होगा कि ये वायर फिक्स्ड रहेगा। सीरीज लाइन का दूसरा वायर को हम मोटर का जिस दो वायर में कैपेसिटर कनेक्शन किया हुआ है उन दो वायर में से किसी भी एक वायर में कनेक्शन करके देखेंगे। अगर सीरीज लाइन का दूसरा वायर को ब्लू वायर में कनेक्शन करने से फैन उल्टा घूमेगा तो हम येलो वायर में कनेक्शन करके देखेंगे, हमारा फैन सीधा घूम जाएगा। फैन किधर घूम रहा है वो देखने के लिए फैन का शाफ्ट को हम कैमरा का सामने कर लेंगे। शाफ्ट किधर घूम रहा है वो देखने के लिए हम शाफ्ट के ऊपर एक टेप कर लेंगे ताकि हम आसानी से देख सके। तो पहले हम ब्लू वायर के साथ कनेक्शन करके देखेंगे। तो यहाँ हम देख सकते हैं फैन उल्टी घूम रहा है। इस फैन को सीधा घुमाने के लिए हमको सिर्फ सीरीज लाइन का दूसरा वायर को कैपेसिटर का दूसरा साइड में कनेक्शन करना होगा। तो यहाँ हम देख सकते हैं हमारा फैन सीधा घूम रहा है। तो दोस्तों, इस तरह आप किसी भी stand fan का बियरिंग और शाफ्ट को आसानी से चेंज कर सकते हैं। तो दोस्तों, आपको वीडियो कैसा लगा है कमेंट करके ज़रूर बताना और इस तरह नया नया वीडियो देखने के लिए मेरे इस चैनल को subscribe करके ज़रूर रखना। तो thank you for watching my video.